जो टोपिक है काफी important और काफी महतोपन है उन सभी बच्चों के लिए जो तक्निक आयोग से तालुक रखते हैं या LRC के जितने भी सारे बच्चे हैं उनके लिए यह बहुत ही important होने वाली वीडियो और खासकर ITI वालों के लिए भी यह काफी important है ध्यान से देखिया और अम मेरे चैनल पर नए है इस वीडियो को देख रहे है तो वीडियो को लाश्ट तक देखिएगा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब किजेगा और बेल आइकन को जो तबार जिएगा ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अप्डेट करू उसकी जनकारी फर्स्ट अफॉल आपको मिल जाए हम आज सभी मुद्धे पर चर्चा करने वाले हैं बिहार सरकार ने दो निती अपनाई थी बहाली करने के लिए चाहे वो आमीन की हो तब या जेई की हो तब एक तकनीक आयो के माधियम से एक LRC के माधियम से एक LRC के माधियम से कंट्रेक अमीन का जब बहाली दिया रोस्टर किलियर किया फोर्म भर्माने के बाद भी उसको 건cels कर दिया दूसर का बाद अमीन की 17GS बहाली आई थी उसको भी क्या किया था कि इन्होंने एक बार क्या किया था उसके बाद एग्जाम लिया था और वही एग्जाम जो यह बेखリ की और मेरिट लिष्ट भी जारी कर दी कटप भी जारी कर दी सब चीज हो गया पैसा भी पर जो भी लगा हो ठीक है रहा यादि 200 रुपया यादि लेता है और चार लाग कम से का मीनिमम चार लाग भी बच्चे बैठते हैं तो समझ लिज़े कि आठ करोर का गोल मटोल ये लोग करते हैं एक फैकल्टी मतलब एक बार जो होता है तब तो मतलब नॉर्मल हम एश्टूडेंट का जोर रहे हैं तो इस तरह का मतलब इलो का रन निती है कि होता नहीं है तो यह कहीं न कहीं भीहार सरकार का एक मतलब तूटता हुआ निती है जिस सिर्फ शोसन दिख रहा है और सबसे बड़ी चीज ये है कि बच्चे एक उमीद की निगाह से देख रहे हैं तो कि सरकार बदलेगी निती बदलेगी और सबका जवाइनिंग होगा ल तो चलिए हम आपको परमान के साथ भी दिखा रहे हैं और बच्चे कितने आक्रोस हैं और किस तरह से मतलब धरना प्रतर्शन कर रहे हैं चाहे वो तक्निक आयोग के होतब या LRC के होतब या अमीन के होतब हमको तो लगता है कि सभी बच्चे एक जूठ हो करके यदि मतलब य चेंज कर दीजेगा कुछ और निती अपना लिजेगा मतलब सभी आप ही है नहीं तो यह गलत है कहीं न कहीं आप जो भी चीज आप आउट कीजिए या आप कोई भी नियमावली बनाइए तो पहले दस बार नहीं सो बार सोंच समझ करके बनाइए कि आपके एक नियमावली से कम सेम लाखो लाखो बच्चों का मतलब भवी से जूर जाता है और उसको फिर से चेंज करते हैं तो यह सब गलत निती है ठीक है ना तो इस निती को चेंज कीजिए और हम कहेंगे कि जितने भी सारे बच्चे हैं वो जो धरना परतसन कर रहा है देख लिजे कितना आकुर इसी बहाली के लिए डिपलोमा और मतलब आपका मतलब ट्वेल्थ पास जो इतने भी सारे बच्चे थे वो फॉर्म को डाले थे लेकिन उसमें जब मेरिट निकला तो सारे मेरिट लिष्ट में आए बच्चे ठीक है ना उसके बाद एक्जाम भी लिया एक्जाम का भी हमको बताईए ठीक है ना तो यह यदि आप कोई भी राजनेता भी देख रहे हैं तो जरूर इसका मतलब इस पर मन्थन कीजिए आप लोग कि सतरसो सरसट अमीन का अब देखिए कि क्या कर रहा है कि अब यहाँ पर कामली में जो सर्वेयर रुका था उसमें NCVT SCVT में जो म बाली की प्रक्रिया है वो माक्स बेसिस पर हाथ के अब इग्जामिनेशन बेसिस पर होगी यह में तो आप देख लिए कि किस तरह से कहा जा रहा है कि जो अभी पिछले बार सतरसो सरसट जामीन का बहाली रिकला था उसको रद करते हुए और पुना फिर से मतलब अब इस योगता डिग्री जो होंगे आई टी आई वाले एस सीवीटी या एंसीवीटी करने वाले डाटमन सीविल के जितने भी सारे बाच्छात्र हैं वो अब इस फॉर्म को डालेंगे और उनके लिए अच्छा मौका आ गया और उस नियमावली को चेंज कर दिया गया लेकिन एवं भुमी सुधार विभाग भू अभी लेक एवं परिमाप निर्दे साल है देखिए यहां पर क्या कह रहा है कि बिग्यापन संख्या 5-2022 बिशेस सर्वेक्षन सहायक बंदोबस्त पतादिकारी या बिग्यापन संख्या 6-2022 मतलब बिशेस सर्वेक्षन कानुनुगो मतलब क्या है पैसा लेकर के रद कर दीजेगा यह तो गलत बात है ना जी नहीं मतलब बिहार सरकार का दुगो रतन नहीं यह फुटले-फुटले को के पेनिये नहीं है तो अब आगे देखिए क्या है कि उक्त अधिसूचना के प्रावधान नियम के आलोग में बिहार गया कहां जी यदि आप चार लाख नॉर्मल आप चार लाख चुडेंट जो फॉर्म भला था यदि आप वहां पे देख लिए दो-दो-सो रुपया भी पेक किया होगा तो आप जोड लिजे कि कितरा पैसा पेक किया होगा आठ करोर रुपया कि आसपास में इसके पास जा दिया हो गया लेकिन अब हम आपको बता दे कि बच्चों में आक्रोज क्या है वो भी देख लीजे थोड़ा साथ लिए था जोड़ा पास जोड़ा है बात आपको यह बता दे कि इस सब का जिम्मेदार कौन है जानते हैं बिहार सरकार है जो बिहार के बच्चों को दिख भ्रमित करकरके उसको सोसित करके उसको डार्क में रहकरके हमेशा सोसन करने का काम किया है पैसा ले लेना एक तो गरिवी में जिन्दगी जीना स्रमाज परिवार सब का एक उमिद टिका रहना पटना में रहना और वहां तक जब रिजल्ट होने के बाओ जब रिजल्ट नहीं होता है ज्वाइनिंग नहीं करता है लोग तब तक ये एक मतलब अंधकार ही रहता है तो ये कहीं नहीं काफी मतलब गलत रन नीती है और भ्रष्टाचार तो बिल्कुल ही है क्योंकि तक्निक आयोग में आप देख रहे हैं कि आप जब नंबर बेसिस भी किये तो मद्ध परदेश से नहीं CMJ University से कहां से कहां से आप लोग मतलब इतने सारे फरजी डिग्री पक और यहां हो सकता है कि वही सब इस पर केस करवाया होगा ठीक है ना विटीएसी पर हो सकता है में भी नहीं तो आप यदि मेरे चैनल पर नए है वीडिओ को देख रहे हैं वीडिओ पसंद आगे तो में चैनल को जो सब्सक्राइब कीजिए का बैल आइकन को जो दबादियो Okay, bye-bye.